इनको बता जो तेरे followers है ना जिनको तू बखवास करके जो तू रास्मेंट कर रहे देश में वो बता दे कि आज के बाद में मैं कभी जिन्दगी में बखवास नहीं करुआ हलो हलो जितने भी मेरे भाई है मैं एक्चली यहां पर अभी गुरगाओ में हूँ और मैं आप लोगों को यहीं बता रहा हूँ कि जिन्दगी में मैंने जो भी बखवास की है सोशल वेडिया पे प्लीज प्लीज आप लोग मुझे माफ कर दो और मैं कभी भी ऐसी कुछ भी ह समझाया है तो मैं उसका पालन करूंगा魚 मैं वच्चन देता हूँ कि मैं कभी भी जिन्दगी में ऐसे कुछ भी हर्कत नहीं करूंगा जिसके किसको दिलको ठेज पहुँचे प्लीज प्लीज मुझे माफ करदو सर मैं कभी भी जिंदगा इसी करूंगा क्योंकि मुझे सर ने बताया दीपक नांगल सर ने और उन्हें ने मुझे बताया मैं कभी भी ऐसी हरकत नहीं करूंगा प्लीज मुझे माफ कर दो जो आप बकवास कर रहे हो न वो मेरे खहल से 10 आदमियों को अच्छी लग रही है और 1000 आदमियों को मुझे लग रही है इसलिए आज आपको ये result दिना पड़ा कि आप जो बकवास कर रहे हो न आज के बाद में अगर ये आपने बकवास करी न आप देश की किसी भी कौने में होगे तो आपको थपड ही लगेंगे जिन लोगों ने आपको आज तक छोड़ा वो इसलिए चोड़ दिया होगा कि भाई वाहियात आदमी है इसको छोड़ दो बाकी जिन्दगी में अगर ये गलती कर दीना कभी आप अनीमून मना रहे हो कि आप मैं सोशल मीडिया पर निमून बना होगा चोटे चोटे बच्चे देखते हैं बारा साल के पंदरा साल के सतरा साल के कभी निया करूंगा पराव्यस करता हूं कि तर ने मुझे कहा है मैं कभी भी ऐसे नहीं करूंगा आप लोग जो भी इसके फोलोवर्स हो अगर एंटरेन हो रहे हो कोई बात नहीं एंटरेन्मेंट के लिए और बात बहुत सारी चीज़े है बट चोटे-चोटे बच्चे भी देखते हैं अभी ये थोड़ी देर पहले दो गंटे पहले शोचल मीडिया पहले सीपी में खड़ यहां से फाड हुआ और भी चाहता हूँ क्योंके मुझे नांगल सर ने बटाया है और नांगल सर बहुत बढ़े आपड़ी है और नांगल सर ने मैं बढ़ा नहीं हूँ, मैं बढ़ा नहीं हूँ, मैं कुछ नहीं हूँ, बट तेरे जैसे गिन्योय आदमी के लिए न, मैं बहुत कुछ हूँ, मदब तेरे इतने टुकडे कर दूँगा, आज के बाद में कश्मीर जा, कंद्या कुमारी जा, कहीं जा तू, आज के बाद में अगर तुने कोई भी गल्थ किसी को भी मैसेज दिया ना कि महरा किसामत के साथ हनीमून मनाँगा हनीमून मनाईगा, सोचल मेडिया पर हनीमून मनाईगा आज के बाद में तेरे फॉलोवर्स देख रहे हैं इसलिए दिखा रहा हूं तरको आज के बाद में अगर याद रखियो इस बात को याद रखियो शराफ सिग्रेट नहीं पिता हूं ना में शराफ पिता हूं ना सिग्रेट पिता हूं तु अपनी मम्मी को भी सोचल मीडिया पे लिए क्या है शरीफ ओरत है हो शी इस वेरिड नहीं मेरी मम्मी बहुत अच्छी है सर बहुत अच्छी है तो आप उसके साथ क्या कर रहे हो आप उनको भी अपने सोचल मीडिया पिलना के वो जो आप बोलते हो करते है करते हैं आप बोलते हो ना मेरी मम्मी मुझे बता, वो इंट्रेस्टेट नहीं है, लेकिन वो मुझे प्यार करती है, इसलिए वो करती है, क्या प्यार हुआ, साले आप, हाथ रीचे, हाथ रीचे, हाथ रीचे, हाथ रीचे, हाथ रीचे, आप अपड़ी मम्मी को, सारी दुनिया को दिखा रहे हो, क्यो वजय बताओ करूआ तो मेरा प्रोटीम पीलो क्या वाहियात बाते हैं आज की तो समझ ए करो आज के बाद में नोट कर लो सोसल मीडिया प्याओ अच्छे मैसेज देने के लिए समझे आज मैं जिंदगी में पहली बार सोसल मीडिया पर आया हूं आपको बता हैं मैं कभी देखा हूँ आपने सोशल मीडिया पर आया हूँ सिर्फ आपकी वज़े से कि आप इतनी वाहियात बहुत कर रहे हो सोशल मीडिया पर अगर आज के बाद में आपने सोशल मीडिया पर अगर आज के बाद में कभी भी ऐसे नहीं करूंगा कि नांगल सर्थ को मैं प्र आप जो भी हो आप इसके फैन हो क्या कर रहे हो क्या नहीं कर रहे है ये अच्छी बात करे तो इसको सपोर्ट करो 1000% ठीक है जो भी अगर कोई इसकी सोचल मीडिया पर पूछ रहा है ना कि कोण है ये मैं हूँ दिपक नांदल गुड़गावां से ठीक है मुझे कोई मतलब नहीं है ये कोण है बैणगा लोड़ा I don't care ठीक है मैंने इसकी वीडियो देखी आज कि ये दिल्ली में है और ये बकवास बाजी कर रहा है इसलिए इसको इसको पीट रहा हूँ और आज के बाद में अगर ये कोई बकवास बाजी करेगा ठीक है तो इसके साथ ये किसी देश के किसी भी कोणे में होगा तो इसके साथ सेम होगा ये कहीं भी होई ये देश के किसी भी कोणे में होगा ये ही करूँगा और जो इसके फॉलोवर्स जो इसको इसको सपोर्ट करे ना उनकी भी गांड पे मारूँगा अगर किसी को बरम हो ना ठीक है? जो इसको पसंद करते हो, इसको गाइड करो की भाई अच्छी विडियोष बनाए, हसाये हमें, अगर हसायगा, तो अच्छी चीज होगी. और ये बास करेगा कि मेरा ये पीलो, वो पीलो, मैं राकी सावंद के साथ हनीमून मना हुआ, मैं लाइव हनीमून मना हुआ, मैं लाइव बच्चे पैदा करूआ, तो ये हमारे समाज के लिए अची चीज नहीं है, और जो हमारे समाज के लिए गल्चीज करेगा, उसके साथ यही होना चीए बाकि जो इसके सपोर्टर है वो वी सी जैसे हैं दले जो इसके साथ सपोर्टर है जो अब इस मैसेज में कुछ भी लिख रहे होगे वो दले है अगर मेरे बारे में कोई गल्त लिख रहा है तो इतनी इम्मत रखो कि मेरा डायरेक्ट दीपग नांदल 21 के नाम इसको गल्त देखो मत और जो ठीक मैसेज दे उसको खूब अच्छे से देखो बाकि ये सारी चीजा पड़े से बताएगा आज के बाद में यहीं कहूंगा कि जिन्दगी में मैं कभी भी ऐसी गल्ती नहीं करूंगा क्योंकि दीपक साब ने मुझे समझा दिया है और मैं बलत मेसेज दू समाज को बस मैं यहीं चाहता हूं कि दीपक सार में सीरियसली कभी ऐसे नहीं करूंगा सथ इसकी एल्थ के लिए ठीक रहेगा आज के बाद में अगर बक्वास बाजी करेगा तो कहीं भी होगा देश के किसी भी को नहीं होगा कश्मी रोकन नहीं कुमारी ह तो अहीं भी होगा तू महीं दोल लोगा ठीक है अबरी